इस सब हो गया लेकिन उसकी चर्चा अबी तक चली। परधा रहीती है तो दूसरे को पीछे करने का स्वैम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाया इस प्रकार ये बाते हुई जस प्रकार एक दूसरे को लताडना हुआ। प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संसे उत्पन्न होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा गया चुनाव लटने में भी एक मरियादा होगी उस मरियादा का पालन नहीं हुआ देख साल से मनिपूर शां है कल सरकार भी बन गई है इस सब हो गया लेकिन उसकी चर्चा अभी तक चल जो हुआ वो क्यों हुआ कैसे हुआ क्या हुआ यह अपने देश के प्रजात आंत्रिक तंत्र में प्रति पाच वर्षों होने वाली घटना है होती है उसके अपने नियम है डायनेमिक से उसके अनुसार होता है अपने देश के संचालन के लिए कुछ निर्दारन करने वाला उप्रसंग है महतोपुर्ण है लेकिन हम चर्विच्छरवन करते रहें इतना महतोपुर्ण क्यों है समाज ने अपना मत दे दिया उसके अनुसार सब होगा क्यों कैसे इसमें संग के हम लोग नहीं पड़ते हैं हम अपना है थो प्रजात अंतर की अनिवार या आवश्शक प्रकृया है और उसमें दोपक्षर रहते है इसलिए स्परदा रहती है स्परदा रहती है तो दूसरे को पीछे करने का स्वयम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाहिए परंतु उसमें भी एक मर्याद आए असत्य का उपयोग नहीं करना चुने क्यों जा रहे लोग संसत में जाएंगे बैट कर उपने देश को चलाएंगे सहमती बना कर चलाएंगे हमारे आतो परंपरा सहमती बना कर चलने की है समानो मंत्र समिति समानी समानम मनस सहचित्त मेशाम इस सहचित्त पर विनोबा भावे जी की टिपणी है वो कहते कि रुगवेत कारों को मानवी मन का कितना ज्यान था ये समझ में आता है सब जगह उन्होंने समक आहा है समानो मंत्र समिति समानी समानम मना लेकिन चित्त के बारे में समझ ही कहा क्योंकि प्रत्य क्व्यक्ति का चित्त मानस अलग अलग हो ता ही है। और इसलिए 100 प्रतिशत मतों का मिलान होना संभव नहीं है। लेकिन जब समाज में लोग अपना चित्तत अलग-अलग होने के बाद भी हमको साथ ही चलना है ऐसा निश्चे करते हैं तो सहचित्त बन जाता है वास्तों में संसत क्यों है उर्ष में दो पक्ष क्यों है इसलिए है कि दोनों पहलू उजागरो किसी भी सिखे के दो पहलू रहते हैं एक पक्ष एक पहलू का विचार करता है तो दूसरे पक्ष ने दूसरा पहलू उजागर करना है ता कि जो होना है वो पूर्ण अतहार ठीक हो सहमती बने इसलिए सुसत बनती है लेकिन इसी सहमती बनना स्परधा करके आये लोगों में थोड़ा कटिन भी रहता है और इसलिए हम बहुमती का आसरा देंगे उसके लिए इस परदा कलती है इस परदा है कोई आपस का युद्ध तो है नहीं जिस प्रकार ये बाते हुई जिस प्रकार एक दूसरे को लताडना हुआ जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संसे उत्पन होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा गया और विनाकारण संगे जैसे संगटनों को भी उसमें खिचा गया टेकनोलोजी का सहरा करके असत्य बाते पर उसी गई नितांता असत्य चाह शास्त्र का विद्यां का विद्या का ये उप्योग है सज्जन विद्या का ये उप्योग नहीं करते का विद्या विवाद ये खलस्य इसा का है विद्या विवाद आया धनम अदाया सति परेशाम पर पीड़न आया खलस्य आधो हो विपरित में तक न्यानाय धानायोचा रक्षृण आज़ा कि विद्या का उप्योग प्रबोधन करने के होता है लेकिन आधुनिक मिद्या टेक्नोलोजी का उप्योग असत्य परोस्थि लिए की आगया अ कि एसे से देश कैसे चलेगा आखिर सब को देशी चला मेरें नुट तो बक्षए है विरोधी पक्ष कहते है में प्रतिपक्ष कहता हूं वो विरोधी नहीं है उसको विरोधी मानना भी नहीं चाहिए वो प्रतिपक्ष енहीं है उसकाted पहलू उजागर करना है उसका भी विचार होना चाहिए, ऐसा जब चलना है तो चुनाव लड़ने में भी एक मरियादा होती है, उस मरियादा का पालन नहीं हुआ, जोंकि उसका पालन होना इसलिए आवश्चक है, कि हमारे जेश के सामने चुनोतिया समापतनी होगी, अब सरकार बन गई, वही सरकार परदी से आगए, इंडी है, अब एक साल से मनिपूर शांती की रहा देख रहा है, उसके पहले दस साल शांतर रहा, पुराना गन कल्चर समापत हो गया, ऐसा लगा, और अचानक जो कलह वहाँ पर उपज गया या उपज आया गया, उसकी आगल में अभी तक जल रहा है, त रही तर एक रहा है